Today's first idiom is put back. Put back means to return something, यानी कि कोई चीज़ वापस रखना के सेंस में जहाँ पर वो पहले थी, या सिंपल आप कह सकते हैं वापस रखना, इसके सेंस में हम इसका यूज़ करते हैं। How will you use this in a sentence? Let me tell you. The first example is, can you put this dress back where it was before? यानी कि क्या आप इस ड्रेस को वहीं वापस रख सकते हैं जहां ये पहले थी। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं, you can't put him back on this job, यानी कि आप उसे इस जॉब पर वापस नहीं रख सकते। तो I hope कि आपको समझ आ गया कि कैसे आप पुट बैक का यूज़ करेंगे। Next idiom is put down. Friends, there are many uses of put down. तो आप कैसे अलग अलग तरह से अलग अलग सेंटेंसेस में पुट डाउन का यूज़ करेंगे, let me tell you. The first meaning is to criticise someone in front of others, यानी कि किसी को किसी दूसरे के सामने इंसल्ट करना, यानी कि बेइज्जती करने के सेंस में हम इसका यूज़ करते हैं। नेक्स्ट यूज़ होता है इसका टू राइट समथिंग, यानी कि लिखना के सेंस में हम इसका यूज़ करते हैं, कोई चीज़ आप नोट कर रहे हैं उसके सेंस में। एक और इसका यूज़ होता है टू पुट समथिंग और समवन डाउन, यानी कि किसी चीज़ को और किसी को नीचे रखने के सेंस में हम इसका यूज़ करते हैं। सेंटेंसेस देखते हैं, then you will get to know कि कैसे आप इसका यूज़ करेंगे सेंटेंसेस में। The first sentence है, she is putting down her number on the list, यानी कि वो क्या कर रही है, अपना नंबर इस लिस्ट में लिख रही है, नोट कर रही है। तो इस तरह से आप इसका लिखने के सेंस में यूज़ करेंगे। नेक्स्ट, अगर किसी को इंसल्ट करने के सेंस में यूज़ करना है तो कैसे यूज़ करेंगे? You always try to put him down in front of others, यानी कि आप क्या करते हो, हमेशा ये कोशिश करते हो कि दूसरों के सामने उसे इंसल्ट करना है, राइट। तो इस तरह से इसका यूज़ किया जाएगा। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं, अगर आपको यूज़ करना है किसी चीज़ को नीचे रखने के सेंस में, you should put this bag down, it's too heavy, यानी कि आपको इस बैग को नीचे रखना चाहिए, ये क्या है, बहुत ज़्यादा हैवी है, बहुत भारी है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप पुट डाउन और पुट बैक का यूज़ करेंगे एंड I hope कि आपको समझ आ गया। Now your turn and you have to make sentences. Write down in the comment below. If you like this video so please like and share this video. और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe my channel and also press the bell icon so that you will get the notification on time. Thanks for watching.